हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आज मैं आपके साथ अपने शहर उज्जैन के बारे में बताना चाहता हूँ। उज्जैन जो कि बहुत पवित्र नगरी है, holy city of Ujjain India के बीच में है, Madhya Pradesh में, एकदम हार्ट ऑफ इंडिया में स्थित है। तो उज्जैन मंदिर के बारे में हम डिस्कस करेंगे और उज्जैन शहर महाकाल मंदिर और बहुत सारे अन्य मंदिरों के लिए जाना जाता है, तो उसके बारे में आज आपको शॉर्ट में थोड़ी जानकारी देना चाहूँगा। तो उज्जैन के प्रमुख दर्शनीय स्थल एवं उनके बारे में विस्तृत जानकारियाँ। सबसे पहले हम बात करते हैं उज्जैन की महिमा की। उज्जैन की महिमा सभी तीर्थों में सबसे अधिक है। बारह Jyotirlinga में से एक Jyotirlinga महाकालेश्वर मंदिर उज्जैन में ही स्थित है। समूचे भारत की यात्रा करने के पश्चात यात्री लोग अपनी यात्रा उज्जैन में आकर समाप्त करते हैं। यहाँ पर अनेक मंदिर हैं जिनके दर्शन पर मानव अपने सारे पापों से निवृत्ति प्राप्त कर सकता है। उज्जैन एक ऐसी नगरी है जिसमें प्रत्येक बारह सालों में एक बार कुंभ का मेला भी लगता है और उसमें सभी स्थानों से अनेक साधु संत पधारते हैं। ये मेले ये मेला करीब एक माह तक लगता है। उज्जैन को उज्जैनी, अवंतिका आदि नामों से भी जाना जाता है। इस नगरी के राजा स्वयं भगवान महाकालेश्वर हैं। काशी सब तीर्थों में अधिक पवित्र है, परंतु उज्जैन काशी से भी अधिक पवित्र है। उज्जैन में पवित्र Shipra nadi है जिसमें स्नान करने से मनुष्य के सभी पाप धुल जाते हैं एवं पुण्यों की प्राप्ति होती है। उज्जैन मोक्ष को प्रदान करने वाली नगरी है। यहाँ पर भगवान शिव जी ने वन में निवास किया था एवं उनके चरण यहाँ पर पड़े थे, जिससे संपूर्ण भूमि एक तीर्थ स्थल में परिवर्तित हो गई। इस भूमि का महत्व तांत्रिकों के लिए भी बहुत विशेष है। यहाँ का वातावरण शांत एवं सुखद है। यह एक पवित्र नगरी है और यहाँ पर अनेक देवी देवताओं के मंदिर हैं जिनके दर्शन करने के लिए पर्यटकों को विशेष आनंद, सुख शांति आदि का अनुभव होता है। सबसे पहले हम बात करेंगे श्री महाकालेश्वर मंदिर की। तो श्री Mahakaleshwar Jyotirlinga अन्य बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक दक्षिणमुखी शिवलिंग है। इस शिवलिंग के दर्शन करने से पापों का नाश होता है, पुण्यों की प्राप्ति होती है और भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूरी पूरी होती हैं। भगवान महाकालेश्वर के दर्शन करने मात्र से अकाल मृत्यु का निवारण होता है, संकटों का नाश होता है। मंदिर का Jyotirlinga गर्भगृह में स्थित है। यहाँ पर सदैव दीपक जलते रहते हैं एवं मंदिर में भगवान गणेश, माता पार्वती जी, कार्तिक जी की प्रतिमाएं भी हैं। गर्भगृह में अंदर की छत पर चांदी का रुद्र यंत्र भी स्थापित है। भगवान महाकाल की भस्म आरती प्रातः चार बजे से आरंभ हो जाती है, जिसके दर्शन करने के लिए भक्तों की बड़ी भीड़ लगी रहती है। उसके बाद हम बात करेंगे श्री बड़े गणेश मंदिर की। महाकालेश्वर मंदिर के पीछे भगवान गणेश जी का भी एक मंदिर है, जिसमें भगवान गणेश जी की एक विशाल मूर्ति स्थित है। इस मूर्ति के आसपास रिद्धि सिद्धि देव, देवी भी खड़ी हुई हैं। भगवान गणेश जी की मूर्ति के चरणों में मूषक लड्डू को पकड़कर स्थित हैं।
इस मंदिर में अनेक देवी देवताओं की मूर्तियां भी स्थापित हैं। यहाँ इस मूर्ति के दर्शन करके ऐसा प्रतीत होता है जैसे भगवान गणेश जी स्वयं जागृत रूप के आपके सामने विराजमान है। यहाँ पर एक पंचमुखी हनुमान जी की मूर्ति भी स्थापित है। उसके बाद हम करते हैं श्री हरसिद्धि हरसिद्धि मंदिर की बात। भगवान महाकालेश्वर के समीप ही श्री हरसिद्धि मंदिर भी स्थित है। यह मंदिर उज्जैन का एक प्रमुख मंदिर होने के साथ साथ प्रसिद्ध भी है। माता हरसिद्धि के आसपास दोनों ओर महालक्ष्मी तथा महासरस्वती की प्रतिमा स्थित है। मंदिर के निचले भाग में महाकाली माता की मूर्ति भी विराजमान है। ये मंदिर परिसर में भैरव जी की मूर्ति भी विराजमान है। फिर श्री चार धाम मंदिर। महाकालेश्वर मंदिर से कुछ ही दूरी पर श्री चार धाम मंदिर भी स्थित है। यहाँ पर चारों धामों के श्री द्वारका धाम, श्री जगन्नाथ धाम, श्री रामेश्वरम धाम या श्री बद्रीनाथ धाम की स्थापना की गई है तथा चारों धामों की मूर्तियां भी स्थापित हैं। मंदिर परिसर में एक सुंदर बगीचा भी स्थित है। श्री नवग्रह शनि मंदिर। यह मंदिर उज्जैन से करीब छः किलोमीटर दूरी पर सांवेर रोड पर स्थित है। यह शनि मंदिर शिप्रा नदी के त्रिवेणी संगम पर बना हुआ है। इस मंदिर के निकट नवग्रह मंदिर भी बना हुआ है, जिसमें नवग्रहों की प्रतिमाएं विराजमान है। हर शनिश्चरी अमावस्या को लोग नदी के स्नान करके अपने दुख पीड़ाओं और पापों से मुक्ति प्राप्त करते हैं। श्री गोपाल मंदिर। भगवान गोपाल जी का एक प्रसिद्ध मंदिर शहर के मध्य में स्थित है। मंदिर का शिखर एवं गर्भगृह संगमरमर पत्थर का बना हुआ है। दाईं ओर रुक्मणी जी और बाईं ओर भगवान शिव जी एवं पार्वती की मूर्तिमाएं मूर्तियां विराजमान हैं। गर्भगृह में एक चांदी से बना हुआ द्वार भी है। भादव के कृष्ण पक्ष में कृष्ण जन्माष्टमी पर विशेष उत्सव मनाया जाता है। कार्तिक शुक्ल चौदस को भगवान महाकालेश्वर की सवारी यहाँ पर भगवान गोपाल जी से मिलने के लिए आती है, जिसे हरिहर मिलन भी कहा जाता है। श्री गढ़ कालिका मंदिर। महाकवि कालिदास की आराध्य देवी गढ़ कालिका थी और उन्होंने शास्त्रों का ज्ञान इसी मंदिर में प्राप्त हुआ था। यह मंदिर जिस स्थान पर स्थित है उसे संपूर्ण स्थान को गढ़ कालिका के नाम से पुकारा जाता है। भारत देश में बारह शक्तिपीठ हैं, जिसमें से छठा स्थान इस गढ़ कालिका मंदिर का है। Shri Chintaman Ganesha मंदिर। चिंतामन गणेश का मंदिर उज्जैन के प्रसिद्ध एवं प्रमुख मंदिरों में से एक भगवान गणेश जी का मंदिर है। यह मंदिर उज्जैन से करीब सात किलोमीटर दूर स्थित है। किसी भी मांगलिक मांगलिक कार्य के लिए भगवान गणेश जी को निमंत्रण दिया जाता है, फिर चाहे वो विवाह हो या अन्य कोई विशेष कार्य हो। यदि कोई भी नया वाहन आदि लाता है तो सर्वप्रथम Shri Chintaman Ganesha मंदिर में लाकर पूजा अवश्य करवाता है एवं भगवान गणपति जी का आशीर्वाद प्राप्त करता है। इसमें गणेश जी के अन्य मंदिरों की तरह देवी देवताएं रिद्धि एवं सिद्धि आदि आदि भगवान जी गणेश जी के दोनों ओर स्थित हैं। श्री काल भैरव मंदिर। यह मंदिर श्री शिप्रा जी के तट पर स्थित है। यह मंदिर भगवान काल भैरव का है, जो अत्यंत प्राचीन एवं चमत्कार चमत्कारिक है। यहाँ पर श्री काल भैरव जी की मूर्ति को मदिरा पान, यहाँ पर श्री काल भैरव जी की मूर्ति जो कि मदिरा पान करती है एवं सभी को आश्चर्यचकित कर देती है। मदिरा का पात्र पुजारी द्वारा भगवान के मुंह पर लगा दिया जाता है एवं मंत्रों का उच्चारण किया जाता है। देखते ही देखते मूर्ति सारी मदिरा पी जाती है। मूर्ति के सामने झूले में बटुक भैरव की मूर्ति भी विराजमान है। बाहरी दीवारों पर अन्य देवी देवताओं की मूर्ति भी स्थापित है। सभागृह के उत्तर की ओर पताल भैरवी की पताल भैरवी नाम की एक छोटी सी गुफा भी है। श्री भरतरी गुफा।
राजा भर्तरी ने राजपाट छोड़कर इस स्थान पर तपस्या की थी, इसलिए इसका नाम उनके नाम से प्रसिद्ध है। गुफा के भीतर गोपीचंद्र की मूर्ति विराजमान है। यह स्थान भी शिप्रा जी के तट पर स्थित है। इस गुफा में राजा भर्तरी की समाधि भी बनी हुई है। इस गुफा में प्रवेश करने के लिए एक संकरा रास्ता है। कहा जाता है कि श्री भर्तरी की तपस्या से भयभीत होकर इंद्र ने उनकी तपस्या भंग करने के लिए शिला को उनकी ओर फेंका था, परंतु भर्तरी जी ने उनको अपने पंजे के सहारे एवं योग बल से उसे वहीं स्थित कर दिया। श्री भर्तरी के हाथ के पंजे का चिन्ह आज भी वहीं यथावत है। श्री महर्षि श्री महर्षि Sandipani Ashram. श्री महर्षि Sandipani Ashram शिप्रा नदी पर स्थित गंगा घाट के समीप स्थित है। भगवान श्री कृष्ण एवं उनके सखा सुदामा ने यहाँ पर महर्षि सांदीपनि जी से शिक्षा ग्रहण की थी। इस स्थान पर एक कुंड भी स्थित है जिसे गोमती कुंड के नाम से जाना जाता है। इस स्थान पर गुरु जी सांदीप जी सांदीपनि जी ने कृष्ण, बलराम एवं सुदामा की मनोहारी मूर्तियां भी विराजमान हैं। श्री मंगलनाथ मंदिर उज्जैन का प्रमुख स्थान श्री मंगलनाथ मंदिर भी है। यह मंदिर कर्क रेखा के मध्य में स्थित है। यह मंदिर मंगल ग्रह की शांति, धन प्राप्ति, शिव कृपा, ऋण मुक्ति आदि के पूजन के लिए प्रसिद्ध है। मंगलनाथ में भात पूजन, रुद्राभिषेक आदि किए जाते हैं। उज्जैन में कुल चौरासी महादेव हैं और मंगलनाथ 43 वे महादेव हैं। मंदिर के भीतर मंगलनाथ का धातु से निर्मित शिवलिंग है। इस मंदिर में पार्वती जी एवं गणेश जी की मूर्तियां भी विराजमान हैं। यह मंदिर एक टीले टीले पर बना हुआ है। श्री काली यादव श्री kalidas palace, यह स्थान सिद्धनाथ के करीब तीन किलोमीटर और स्टेशन के करीब ग्यारह किलोमीटर दूरी पर स्थित है। यहाँ पर सूर्य देवता का मंदिर है। यह स्थान के निकट ही कालीदेव ग्राम की स्थित है। इस स्थान को पुराणों में ब्रह्मकुंड भी कहा जाता है। 400 वर्ष पूर्व नसीरुद्दीन खिलजी ने मूल स्थान को तोड़कर कालिया देव महल बनाया था, बनाया था। यह महल प्राचीन महलों में से एक है। यह स्थान अब एक जीर्ण स्थान में परिवर्तित हो चुका है। श्री गेबी हनुमान मंदिर, यह मंदिर उज्जैन का अन्य मंदिरों की भ्रांति प्रसिद्ध है भांति प्रसिद्ध है तथा ढाबा रोड पर स्थित है। यह मंदिर श्री गोपाल मंदिर के समीप है। यहाँ पर भगवान हनुमान जी विराजमान हैं एवं भक्तों के दर्शन लेकर उनको कष्टों और दुख से छुटकारा दिलाते हैं। श्री नगरकोट की रानी मंदिर, ये स्थान नगर के प्राचीन कच्चे परकोटे पर स्थित है, इसलिए इस स्थान को नगरकोट की रानी का नाम दिया गया है। नगरकोट की रानी प्राचीन उज्जैन के दक्षिण पश्चिम होने कोने की रक्षा करती है। मंदिर परिसर में एक कुंड है, वह कुंड के दोनों ओर मंदिर भी स्थित है। यह स्थान नाथ संप्रदाय की परंपरा से जुड़ा हुआ है। श्री सिद्धवट मंदिर, इस स्थान पर एक प्राचीन वट वृक्ष है जो कि बहुत प्रसिद्ध वट वृक्ष है। इस वट वृक्ष को मुगल काल में काटकर लोहे का तवा जड़वा दिया गया था, परंतु कोई भी इसको पुनः फूटने से रोक नहीं पाया, इसलिए ये फिर से हरा भरा हो गया था। ये एक घाट पर स्थित है जहाँ पर पितरों की श्रद्धा कर्म के किए जाते हैं, पितृ शांति की जाती है। इस स्थान पर शिवलिंग भी स्थित है जिसे पातालेश्वर के नाम से पुकारा जाता है। यहाँ पर एक शिला है जिसको प्रेत शिला के नाम से भी जाना जाता है। श्री स्कान मंदिर, उज्जैन के उज्जैन में स्कॉन मंदिर भी काफ़ी प्रसिद्ध है, जो कि स्टेशन से करीब छः किलोमीटर दूरी पर स्थित है। यह मंदिर विशाल, सुंदर एवं अत्यंत मनमोहक है। अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भगवान संत द्वारा बनवाया गया ये श्री राम राधा राम मोहन रा, राधा मदन मोहन मंदिर महानंदा नगर में स्थित है इस्कॉन मंदिर। श्री शिप्रा नदी, श्री शिप्रा नदी भी गंगा नदी की तरह पवित्र एवं पापों को नाश करने वाली नदी है। इसके तट पर कुछ दिनों तक रहने के दौरान स्नान आदि किया जाए तो मनुष्य संपूर्ण पापों से मुक्त हो जाता है। शिप्रा नदी तो सर्व शिप्रा नदी तो सर्वत्र पुण्य पुण्यमयी है। यह ब्रह्म हत्या आदि पापों का नाश करने वाली है। श्री प्रशांति धाम मंदिर त्रिवेणी के पास ग्राम गोयला खुर्द में सन 1999 में प्रशांति धाम मंदिर का निर्माण हुआ है। इसकी स्थापना साई फाउंडेशन इंडिया नामक संस्था संस्था द्वारा की गई है। मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा परम पूज्य श्री साईं बाबा की उपस्थिति में हुई है। मंदिर में साईं बाबा, तिरुपति बालाजी, महाकाली, शेरावाली माता, शिव शंकर, श्री हनुमान एवं श्री राम दरबार की मूर्तियां हैं। ये धाम 10 बीघा जमीन में स्थित है। अभी तक इस पर एक करोड़ रुपया खर्चा जा चुका है। मंदिर के साथ अस्पताल, शिक्षा केंद्र, वृद्धाश्रम, गौशाला, भक्ताश्रम, संग्रहालय, पुस्तकालय आदि के निर्माण भी की भी योजना है। श्री राम राम जनार्दन मंदिर विष्णु विष्णु सागर के पश्चिम तट पर राम जनार्दन मंदिर है। यहाँ दो मंदिर हैं। राम मंदिर में राम, लक्ष्मण और सीता की प्रतिमाएं हैं। जनार्दन मंदिर में जनार्दन विष्णु की प्रतिमा है। कला की दृष्टि से ये दोनों मंदिर भव्य हैं। इनका निर्माण सत्रहवीं शताब्दी में मिर्जा राजा जयसिंह द्वारा कराया गया था। परकोटे एवं बावड़ी का निर्माण अठारहवीं शताब्दी का है। मंदिर की दीवारों पर राम एवं कृष्ण की लीलाओं के चित्र जो दृश्य हैं तथा बुदले बुआ महाराज एवं संत तुकोबा के भी चित्र हैं। बावड़ी के निकट गोवर्धनधारी कृष्ण की ग्यारहवीं शताब्दी की प्रतिमा है। राम मंदिर के सभा मंडप तथा गर्भगृह के मध्य शेषई विष्णु तथा त्रिदेव की प्रतिमाएं हैं। इस ये मंदिर के उत्तर में थोड़ी दूर कायस्थ लोगों के इष्ट देव चित्रगुप्त का मंदिर भी है। श्री सम्राट विक्रमादित्य प्रतिमा, उज्जैन के साथ विक्रमादित्य का नाम जुड़ा हुआ है। यहाँ के राजा गंधर्वसेन ने एक जैन साधु की विधवा बहन सरस्वती का अपहरण कर लिया था। इससे क्रोध होकर जैन साधु भारत के बाहर से शकों को बुलाया लाया। महाराजन गंधर्वसेन हार गए और ये शंकों का प्रभुत्व हो गया। महाराज गंधर्वसेन के दो पुत्र थे, भर्तरी और विक्रमादित्य। भर्तरी को अपनी पत्नी के सतीव पर शंका थी, इसलिए वे संन्यासी होकर नाथ संप्रदाय में चले गए थे। विक्रमादित्य ने सेना एकत्रित कर शंकों को हरा दिया और उज्जैन को अपने अधीन कर लिया। यह घटना पूर्व 57 की है। इस इस विजय के उपलक्ष्य में जो संवत प्रा, संवत प्रारंभ हुआ उससे विक्रम संवत कहते हैं। विक्रम संवत कहते हैं। पराजित करने का स्थान आज भी जयस्थल का या जैथल कहलाता है। राजा विक्रम के सिंहासन बत्तीसी तथा बेताल पच्चीसी की कहानियाँ, विक्रम बेताल की कहानियाँ malwa के जन गन जन जन में व्याप्त हैं। महाराज विक्रमादित्य की एक आधुनिक प्रतिमा हरसिद्धि के पास उत्तर में स्थित है। श्री वेदशाला यंत्र महल, ये वेदशाला पांच शहरों दिल्ली, जयपुर, मथुरा, वाराणसी एवं उज्जैन में बनवाई गई है। वेदशालाओं में से एक उत्कृष्ट वेदशाला है। उज्जैन को प्राचीन भारत का ग्रीनविच के नाम से भी जानते हैं। कर्क रेखा उज्जैन से होकर गुजरती है। आज भी इस वेदशाला का उपयोग पंचांग बनाने के लिए किया जाता है। इस वेदशाला में पांच यंत्र सूर्य नाड़ी, वलय यंत्र, दिगंश यंत्र एवं शंकु यंत्र हैं। शंकु यंत्र नया है। सूर्य घड़ी से प्राप्त स्थानीय समय को वहां लगी एक सरणी सारणी के से स्टैंडर्ड समय में बदल लिया जाता है। वेदशाला में दिगंश यंत्र ये ग्रह नक्षत्रों के दिगंश प्राप्त किए जाते हैं। ये वेदशाला पंचांग के साथ साथ प्राचीन कलाकृति का भी ज्ञान प्रदान करती है। ये एक उत्तम स्थल है। श्री चौबीस खंबा मंदिर, महाकालेश्वर मंदिर से बाजार की ओर जाते समय रास्ते में ये द्वार मिलता है। चौबीस थंभों का ये द्वार दो मंजिला अति प्राचीन है। द्वार के दोनों ओर महामाया और महालय की दो मूर्तियां शोभाया शोभायमान हैं। कहा जाता है यह स्थान रुद्रकाली देवी का है। इसी प्रकार एक द्वार महाराजवाड़ा भवन में महाराजवाड़ा भवन के उत्तर में है। चौबीस खंबा द्वार के पास पटनी बाजार आ गया है। अनहिल पट्टन ने एक राजा ने बारहवीं शताब्दी में नगर और चतुर्वेदी चतुर्वेदी व्यापारियों को यहाँ लाकर व्यापार के लिए बसाया था। श्री वीर दुर्गादास की छतरी, मारवाड़ के महाराजा जसवंत सिंह की मृत्यु के उपरांत वीर दुर्गादास ने जोधपुर की स्वतंत्रता की रक्षा की। अजीत सिंह को औरंगजेब की इच्छा के विरुद्ध जोधपुर के सिंहासन पर बैठाया। औरंगजेब को यह जानकर बड़ा आश्चर्य हुआ था कि दुर्गादास ने उसकी पोती की समुचित देखभाल की थी और उसके लिए पवित्र कुरान की शिक्षा का प्रबंध भी किया था। वीर दुर्गादास का जीवन निस्वार्थ सेवा से पूर्ण था। उनकी मृत्यु सन 1718 में रामपुरा में हुई। उनकी इच्छा के अनुसार उनकी अन्येष्टि शिप्रा तट चक्रतीर्थ के पास की गई। उस स्थान पर एक छतरी बनी हुई है, उसमें दुर्गादास की मूर्ति है। चबूतरे पर दशावतार के चित्र बने हैं। श्री सती दरवाजा, यह दरवाजा सराफा बाजार के कंठाल में स्थित है। यह विक्रमादित्य के युग का है। महाकाल के परकोटे पर का एक दरवाजा है। दरवाजे की छत पर एक चकोर स्तंभ है जिस पर तीन पंक्तियों में द्वादश Shiva महाशक्ति के मुख हैं। द्वादश Shiva को ही सती कहा गया है। श्री योग माया मंदिर रामानुज कोट से उत्तर में विशाल एवं सुंदर योग माया का मंदिर है। इसका निर्माण सिरवी समाज द्वारा किया गया है। इस मंदिर में नवदुर्गा की प्राण प्रतिष्ठा 23 मई 1991 में हुई थी। मंदिर में चंद्रघटा की मुख्य प्रतिभा है, प्रतिमा है। नवदुर्गा की भी मूर्तियां हैं जो इस प्रकार हैं: शैलपुत्री, ब्रह्मचारिणी, सिद्धि माता, कालरात्रि, महागौरी। पीर मछंदर की दरगाह भरतरी गुफा से कुछ दूर पर पीर मछंदर नामक स्थान है। ये मत्स्य मत, मत्स्येंद्र नाथ का स्थान है। मत्स्येंद्र नाथ नाथ संप्रदाय के आचार्य निकट ही निकट निकट ही गढ़कालिका में खुदाई होने पर मोहनजोदाड़ो के समकालीन चिन्ह चिन्ह पाए गए थे। यह स्थान ऊंचाई पर होने के कारण आसपास का दृश्य बड़ा सुंदर लगता है। गंगा घाट मंगलनाथ और Sandipani Ashram के मध्य शिप्रा पर गंगानाथ गंगा ना, गंगा घाट है। इस प्राचीन नाम दशा दशा दशाश्वमेध घाट है। कहते हैं एक बार महर्षि सांदीपनी काशी के दशाश्वमेध घाट पर स्नान करने हेतु जाना चाहते थे। उन्होंने अपने शिष्य भगवान कृष्ण से ये इच्छा प्रकट की। भगवान कृष्ण ने कहा कि कल चलेंगे। गुरुजी निश्चिंत होकर सो गए। श्री कृष्ण अपनी माया से काशी को उस घाट को यहाँ ले आए। गुरुजी ने उसमें स्नान कर अपनी इच्छा पूर्ण की। तब से इसे गंगा घाट कहते हैं। इस स्थान पर शिप्रा पूर्व में बहती है। Kalidas Academy यह संस्था कोठी रोड पर स्थित है। इसकी स्थापना उज्जैन के महाकवि एवं नाट्य लेखक कालिदास पर शोध करने की दृष्टि से हुई है। इसमें प्रतिवर्ष देवो देवोत्पथापनी एकादशी से सात दिवस का कालिदास समारोह मनाया जाता है। यहाँ पे ड्रामा, आर्ट्स, हास्य कवि सम्मेलन, अन्य चीज़ें होती रहती हैं। टावर चौक, घंटाघर चौराहा। उज्जैन शहर का टावर चौराहा प्रसिद्ध प्रवेश द्वार है। यहाँ की मार्केट, रेस्टोरेंट, चौपाटी लोकप्रिय है। रात्रि में यहाँ का दृश्य देखने लायक होता है और अधिक लुभावना लगता है। Thank you friends, I hope आपको उज्जैन की हिस्ट्री में जानकर अच्छा लगा होगा। Thank you so much. Hello friends, आज मैं आपके साथ उज्जैन के बारे में बताना चाहता हूँ कि कितना महान जगह है जहाँ हम रहते हैं जी। ऐसे थोड़ा ना।